बेंगलुरू टेस्ट से पहले टीम इंडिया को बड़ा झटका लगा। स्टार बल्लेबाज शुभमन गिल के पहले टेस्ट मैच में खेलने पर सस्पेंस। शुभमन गिल की गर्दन में अकड़न, बेंगलुरू टेस्ट से हो सकते हैं बाहर। रिपोर्टर्स के मुताबिक फिजियो की देखरेख में शुभमन गिल कर रहे हैं तैयारी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कप्तान rohit sharma ने नहीं दिया शुभमन गिल पर बयान। 16 अक्टूबर को बेंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेला जाएगा भारत न्यूजीलैंड के बीच पहला टेस्ट। भारतीय समय अनुसार सुबह 9:30 बजे शुरू होगा मैच। बेंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम में भारत न्यूजीलैंड के बीच खेले गए हैं 3 टेस्ट मैच। तीनों टेस्ट में भारत ने न्यूजीलैंड को शिकस्त दी। 2 साल पहले बेंगलुरु में भारत ने श्रीलंका को हराया था। बेंगलुरु टेस्ट पर मंडराया बारिश का साया। बारिश की वजह से टीम इंडिया के प्रैक्टिस सेशन पर पड़ा असर। ग्राउंड स्टाफ ने पिच पर डाले कवर्स। 16 अक्टूबर को 45% बारिश की उम्मीद। बेंगलुरु टेस्ट से पहले टीम इंडिया के कप्तान rohit sharma की प्रेस कॉन्फ्रेंस। रोहित ने दिया प्लेइंग 11 पर बयान। कहा, टॉस के दौरान लेंगे प्लेइंग 11 पर फैसला, 2 स्पिनर्स को देंगे टीम में मौका। बेंगलुरु की कंडीशन पर दिया कप्तान rohit sharma ने बयान। कहा, पिच की कंडीशन को देखकर लेंगे फैसला, हमारा पूरा ध्यान मैच को जीतने की तरफ। मोहम्मद shami की फिटनेस पर rohit sharma ने दी प्रतिक्रिया। कहा, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज के लिए shami पर फैसला लेना मुश्किल, हम आधे अधूरे फिट खिलाड़ी को ऑस्ट्रेलिया नहीं ले जा सकते। jasprit bumrah को उपकप्तान बनाए जाने पर कप्तान rohit sharma ने कही बड़ी बात। रोहित ने कहा, हम दोनों ने साथ में काफी क्रिकेट खेला, बुमराह के पास खेल की अच्छी समझ। न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम में मची खलबली। भारत के खिलाफ सीरीज शुरू होने से पहले तेज गेंदबाज बने सियर्स हुए बाहर। बाएं घुटने की चोट की वजह से बेन सियर्स पूरी सीरीज से बाहर। जैकब डफी को मिला बेन सियर्स की जगह मौका। न्यूजीलैंड टीम के युवा खिलाड़ी रचिन रविंद्र करेंगे अपने घर में डेब्यू। बेंगलुरु में खेलेंगे अपना पहला टेस्ट मैच। बेंगलुरु से है रचिन रविंद्र का फैमिली कनेक्शन। रचिन रविंद्र ने बेंगलुरु टेस्ट से पहले भरी हुंकार। कहा, भारत के खिलाफ अच्छी प्लानिंग से करूंगा बल्लेबाजी। आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स से खेलते हैं रचिन रविंद्र। इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट की पहली पारी में फेल हुए पाकिस्तानी कप्तान शान मसूद। 3 रन पर जैक लीच की गेंद पर गंवाया शान मसूद ने अपना विकेट। मुल्तान टेस्ट में पाकिस्तानी ओपनर सैम अयूब ने जड़ा टेस्ट करियर का तीसरा अर्धशतक। 160 गेंद पर 77 रन बनाकर पवेलियन लौटे सैम अयूब। मैथ्यू पॉट्स ने लिया विकेट। बाबर आजम की जगह दूसरे टेस्ट में शामिल किए गए कामरान गुलाम ने किया कमाल। डेब्यू टेस्ट में खेली शतकीय पारी। 192 गेंद पर जड़ा शतक। पाकिस्तान के लिए कामरान गुलाम ने ध्वस्त किए बड़े रिकॉर्ड्स।
पाकिस्तान के पूर्व कप्तान शाहीन अफरीदी ने पीसीबी के फैसले का समर्थन किया। पीसीबी ने हाल ही में बाबर आजम, शाहीन अफरीदी और नसीम शाह को दिया था दूसरे टेस्ट में आराम। शाहिद अफरीदी ने सोशल मीडिया पर ट्वीट करते हुए लिखा, बाबर, शाहीन और नसीम को आराम देने का फैसला सही, सीनियर खिलाड़ियों को आराम देने से जूनियर्स को मिलेगा मौका। बांग्लादेश टीम के हेड कोच को बीसीबी ने तत्काल प्रभाव से किया बर्खास्त, खिलाड़ी को थप्पड़ मारने का हुआ एक्शन। चंदिका हथुरुसिंघे को अनुशासन का पालन न करने के लिए सस्पेंड किया गया। चंदिका को 48 घंटे के लिए सस्पेंड किया गया था, लेकिन उसके बाद तत्काल प्रभाव से बर्खास्त किया गया। 2023 वनडे वर्ल्ड कप के दौरान हथुरुसिंघे ने नसूम अहमद को थप्पड़ लगाया था। चंदिका की जगह फिल सिमंस को मिल सकती है अंतरिम कोच की जिम्मेदारी। 2025 चैंपियंस ट्रॉफी तक संभाल सकते हैं फिल सिमंस कोच की जिम्मेदारी।